Best ten Hindi language CTET के क्वेश्चंस 30 में से 30 हिंदी में आप लेना चाहते हैं तो आपके CTET के एग्ज़ाम में इससे बाहर नहीं आएगा। टारगेट आपका 125 प्लस है तो आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। और आज की इस वीडियो में इंटरेस्टिंग तरीके से हम 10 क्वेश्चन करेंगे, जिसमें हिंदी ग्रामर को हम काफ़ी बारीकी से समझेंगे। और सिर्फ CTET नहीं, UP-TET, HTET, इसके अलावा हर राज्य के टेट एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट होंगे। आपने अभी तक हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए। CTET के अंदर 90% से ज़्यादा जो आपके क्वेश्चंस आएंगे वो हमारे बैक टू स्कूल के मॉक टेस्ट के अंदर से आएंगे और वो आपको मिलेंगे हमारी ऐप के अंदर। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, जल्दी से जाइए और क्या कीजिए, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। तो चलिए दोस्त, स्टार्ट करें आज के क्वेश्चंस को। स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। आज के दिन किसी ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो किसी का नाम लिया नहीं मैंने, तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, नराधम शब्द में समास कौन सा है? नराधम बताइए। देखिए समास का मतलब क्या होता है? देखिए समास का मतलब होता है छोटा करना, ठीक है। समास का मतलब क्या होता है? छोटा रूप, अर्थात दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर जो नया छोटा शब्द बनता है उसको आप समास बोलते हैं। नराधम मतलब नर है जो अधम, या फिर कहें पापी, आदमी जो पापी है। तो ये कौन सा समास हुआ दोस्त? ये कर्मधारय समास हुआ। तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। अब आप बोलेंगे कर्मधारय समास कौन सा होता है? देखिए वह समास जिसका पहला पद विशेषण हो और दूसरा पद विशेष्य होता हो, यानी कि एक आदमी नर है और वो कैसा है? पापी है, तो विशेषण कौन सा हुआ? उत्तर, जो दूसरा पद है, ठीक है। दूसरा पद क्या हुआ? विशेषण हुआ। और यहां पर आपने देखा कि कर्मधारय समास आपका लगेगा जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है। वो मैं बोलने में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गई, लेकिन आप समझ गए होंगे, ठीक है। या फिर कहें कि पूर्व पद और उत्तर पद में उपमान और उपमेय लगता हो, जहां पर भी उपमान और उपमेय की बात हो वहां पर भी कर्मधारय समास आएगा। तो नराधम में कर्मधारय समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? बताइए। भवन, पवन, गगन, जलन, बताइए। देखिए तत्सम शब्द होते हैं संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में जो के त्यों आ जाएं, और तद्भव होता है जो चेंज होकर आए, तो तत्सम नहीं है। बताइए, यानी कि कौन सा एक शब्द तद्भव है?
आंसर होगा जलन। अब आप बोलेंगे सर कि इसका तत्सम शब्द क्या होगा, तो इसका तत्सम रूप होगा ज्वलन। ठीक है, कहते हैं ना ज्वलनशील पदार्थ। चलिए, तो आंसर डी होगा इसका। ती-, तीसरा क्वेश्चन है, कविंद्र शब्द में कौन सी संधि है? बताओ, कविंद्र शब्द में कौन सी संधि है? कविंद्र में अगर हम बात करें तो दीर्घ संधि होगी दोस्त। आप बोलेंगे सर दीर्घ संधि कैसे हुई? देखिए दीर्घ संधि अब इस तरीके से हुई, कविंद्र को अगर तोड़े तो कवि प्लस इंद्र हो जाता है। तो यहां पर जो ये नियम कहता है वो ये कहता है कि छोटी ई प्लस छोटी ई क्या बन जाती है, बड़ी ई बन जाती है। तो ये कविंद्र में ये बड़े ई की मात्रा आई ना, तो छोटी दो ई मिलकर ये बड़ी ई मिली। यानी कि जब ह्रस्व या दीर्घ, यानी कि ए ई उ ऊ के पश्चात यदि हम कोई ह्रस्व या फिर दीर्घ, अ, स्वर लगा दें तो दोनों मिलकर दीर्घ संधि का निर्माण करते हैं। तो दो छोटी ई से मिलकर बनी बड़ी ई, तो ये यहां पर दीर्घ संधि होगी कविंद्र में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर समास का आ गया भाई, छोटा रूप शूलपाणी। आपसे पूछा गया है कि शूलपाणी में समास कौन सा है, बताइए। देखिए शूलपाणी का अगर हम देखें तो होगा शूल है हाथ में जिसके, हम एक तरीके से इसको शंकर या शिवजी मान सकते हैं। तो ये कौन सा होगा? देखिए जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो और समस्त पद के अर्थ के अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो उसे बहुव्रीहि समास बोलते हैं। शूलपाणी बहुव्रीहि समास होगा क्योंकि ये शंकर की तरफ इशारा करता है, शूल है हाथ में जिसके, ठीक है ना। और बहुव्रीहि समास क्या होगा कि जिसमें समास के दोनों पद अप्रधान हो और समस्त पद के अर्थ के भी अलावा कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो उसे बहुव्रीहि समास आप बोलेंगे। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है गौशाला शब्द में समास कौन सा है। अब देखिए गौशाला, देखिए गौशाला में समास आएगा आपका, हम्म, गायों के लिए शाला, जैसे गायों के लिए शाला, गौशाला को हम अगर देखें तो बनेगी गायों के लिए शाला।
और आंसर यहां पर आ जाएगा तत्पुरुष, आंसर आएगा तत्पुरुष समास। तत्पुरुष में क्या होता है कि पूर्व पद, इसके अंदर जो पूर्व पद है वो कैसा होता है? प्रधान होता है, और उत्तर पद गौण होता है। ठीक है, तो यहां पर आप क्या लगाएंगे? तत्पुरुष लगाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हुलास शब्द का तत्सम रूप क्या है बताइए। देखिए जिन शब्दों को संस्कृत से बिना किसी चेंज के ले लिया जाता है उन्हें आप तत्सम बोलते हैं। ठीक है, तो हुलास शब्द का तत्सम रूप क्या है? देखिए हुलास तो आपका तद्भव रूप है, तद्भव शब्द है, तो हुलास का ओरिजिनल शब्द क्या होगा संस्कृत का जहां से यह निकला? उल्लास। क्या होगा? उल्लास। ठीक है, तो इसका तत्सम रूप उल्लास होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। संविधान का संधि विच्छेद क्या है? संविधान, देखिए अगर आपसे पूछे संधि क्या होती है तो संधि का मतलब क्या होता है? दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। और संधि को तोड़ना, संधि को तोड़ना संधि विच्छेद कहलाता है। तो ये संधि विच्छेद क्या होता है समझ गए ना? दो वर्णों के मेल को संधि बोलेंगे और संधि को तोड़ने को संधि विच्छेद बोलेंगे। तो संविधान का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो कैसे होगा? सम प्लस विधान। तो ये कौन सी आपकी, तो आंसर क्या हो जाएगा? सम प्लस विधान, ऑप्शन नंबर बी आंसर आ गया। लेकिन अगर आपसे ये संधि पूछे कौन सी संधि होगी ये बताओ, ये व्यंजन संधि होगी। कौन सी संधि होगी यहां पर? ये व्यंजन संधि होगी, यानी कि व्यंजन का व्यंजन से या फिर किसी स्वर से मेल होने पर जो चेंज होता है उसे आप व्यंजन संधि कहते हैं। तो चलो आंसर बी की तरफ पहुंचे और बाकी चीजें भी आपको बताई। नेक्स्ट है सज्जन शब्द का निम्न में से कौन सा संधि विच्छेद है बताइए। सज्जन शब्द आपने देखा होगा, देखिए इसका संधि विच्छेद है ऑप्शन नंबर बी, सत प्लस जन। क्या होगा? सत प्लस जन। और जैसा कि आपको पता है संधि किसको बोलते हैं? दो वर्णों के मेल को, ठीक है ना, दो वर्णों के मेल को। अब देखिए इस ये सज्जन हुआ कैसे? यहां पर हमने देखा कि सत प्लस जन से हुआ, और यहां पर आधा जो ये तय था और ये जो जय था ये किस में कन्वर्ट हुआ? इसमें। ठीक है, याद रखना है आपको। और ये व्यंजन संधि होगी। कौन सी होगी? व्यंजन संधि।
चलिए, और व्यंजन संधि क्या होगा? व्यंजन का व्यंजन से या फिर व्यंजन का स्वर से या स्वर का व्यंजन से मेल होने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे आप व्यंजन संधि कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वर्धमान शब्द में प्रत्यय बताइए। देखिए अगर बात करें उपसर्ग की तो वो लगता है आगे, और अगर बात करें प्रत्यय की वो लगता है पीछे। तो वर्धमान शब्द में प्रत्यय बताइए, प्रत्यय पीछे लगेगा, जल्दी मुझे बताओ। देखिए वर्ध प्लस मान, इससे मिलकर बना है आपका, तो आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए। अब वर्धमान का मतलब क्या होता है? देखिए वर्धमान का मतलब होता है बढ़ता हुआ, वृद्धिशील, प्रोग्रेसिव जिसको बोलते हैं। तो वर्धमान का मतलब क्या होगा? प्रोग्रेसिव। चलिए, तो मैंने आपको विच्छेद भी करके दिखाया, तो प्रत्यय इसके अंदर मान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम-, निम्न में से किस शब्द में प्र उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? बताइए, प्र उपसर्ग का प्रयोग। अब देखिए एक एक करके इनको देखते हैं। ये प्रतीक्षा क्या होता है? प्रति प्लस इच्छा, ऐसे प्रतीक्षा बनता है। प्रवीण का प्र प्लस वीण, अब भाई प्रवीण है ये तो प्र प्लस वीण। प्रतिज्ञा, प्रति प्लस ज्ञा। पर्यावरण, परि प्लस आवरण। प्र उपसर्ग किसमें हो रहा है? प्रवीण में। ठीक है, किसके अंदर? प्रवीण में, बाकी के अंदर नहीं है। ठीक है, चलो यहां पर आंसर आपका बी वाला हो जाएगा। तो दोस्त हमारी जो बैक टू स्कूल की ऐप है उसमें जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं 3000 प्लस हमारी ऐप के अंदर पीडीएफ, नोट्स और मॉक टेस्ट हैं। कौन सी लैंग्वेज में? हिंदी प्लस इंग्लिश में। वीडियोस तो आपको ज़्यादा बैक टू स्कूल के चैनल पर मिलती हैं, लेकिन वहाँ पर वीडियोस थोड़ी कम मिलती हैं, लेकिन बाकी का कंटेंट जो यहाँ पर यूट्यूब पे नहीं मिलता वो वहाँ पर भर भर के मिलता है। आपका एग्जाम बिल्कुल भी नहीं छूटेगा। इससे पहले भी मैं हिंदी की पेडागोजी भी आपको करवा रहा हूँ, वीडियोस भी आपके लिए काफ़ी डाली हुई हैं और लगातार आ भी रही हैं, और ये कंटेंट वाली वीडियो भी आ रही है हिंदी ग्रामर की, तो इनको लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्त जिस भी सीरीज़ को, जिन भी वीडियोज़ को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे उतनी ज़्यादा वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ भी आप लोगों को शेयर करना है। और इस वीडियो के बाद दोस्त, जैसा कि आज के दिन किसी ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया, आप ज़रूर लीजिए। CTET के अंदर अगर आपका टारगेट उसको क्लियर करना है तो आपका टारगेट 125 प्लस के साथ होना चाहिए, जिसके लिए हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते जरूर रहना, वीडियोज़ को लाइक शेयर करते रहो।